ये रुचि है। आज पांचवी कक्षा पास करने के बाद अपने दोस्तों के साथ छठी कक्षा में पहली बार विद्यालय में जाती है। आप भी अपनी नोटबुक और पेन लेकर वही काम कीजिए जो रुचि करती है और अपने आप को उसकी कक्षा में फील कीजिए। आज हम अध्याय एक को करेंगे, जिसका नाम है अपनी संख्याओं की जानकारी। आपने अब तक जो भी संख्याओं में पढ़ा है, आज हम उसकी दोहराई भी करेंगे और उसे आगे भी सीखेंगे। ये गणित अध्यापिका हैं, रुचि की कक्षा को बताती हैं कि हमारे पास एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और शून्य ये दस अंक हैं जिनसे हम संख्याएँ बनाते हैं और उनका जोड़ घटा गुणा भाग करते हैं। यदि हम इनसे दोस्ती कर लें तो हमें गणित बिल्कुल भी मुश्किल नहीं लगेगा। आइए मैडम एक एक्टिविटी करती हैं, आप भी उनके साथ उसे कीजिए। मैडम एक बॉक्स में जीरो से नौ तक की सभी संख्याओं को रखती हैं और उसके बाद तीन बच्चों को आगे आने के लिए कहती हैं। ये हमारे पास अंक हैं। सबसे पहले रुचि आती है और मैडम उसे तीन पर्चियां उठाने को कहती हैं। उसके बाद विनायक और अंत में सर्वेश, इन तीनों को ही तीन तीन पर्चियां उठाने के लिए कहा जाता है। रुचिका ने तीन, सात और चार अंक वाली पर्चियां ली। विनायक ने दो, आठ और पाँच अंक वाली संख्याएं ली। सर्वेश को एक, छः और शून्य अंक की संख्याएं मिली। मैडम इन अंकों से इन्हें बनने वाली संख्याएं लिखने को कहती हैं। सबसे पहले रुचि अपने मिले हुए अंकों से संख्याएं बनाती है। उसे तीन, सात और चार अंक की पर्चियां मिली थी। उसने पहले तीन अंक आने वाली संख्याएं बनाई, जिसमें तीन सौ सैंतालीस और तीन सौ चौहत्तर बनाया। उसके बाद पहले चार अंक वाली, जिसमें चार सौ सैंतीस और चार सौ तिहत्तर बनाया। उसके बाद उसने पहले सात अंक आने वाली संख्याएं बनाई, जिसमें सात सौ चौंतीस और सात सौ तिरतालीस बनाया। उसके बाद विनायक अपनी बनाई हुई संख्याएं दिखाता है, जिसमें उसे दो, आठ और पाँच अंक मिले थे। सबसे पहले उसने दो सौ अट्ठावन और दो सौ पचासी बनाया।
उसके बाद 528 और पाँच सौ बयासी बनाया और अंत में उसने 825 और आठ सौ बावन बनाया। अब सर्वेश की बारी। सर्वेश को मिले हुए अंक हैं एक, छः और शून्य। उसने इस प्रकार संख्याएँ लिखी। सबसे पहले ज़ीरो से शुरू होने वाली, उसके बाद एक से और उसके बाद छः से शुरू होने वाली संख्याएँ उसने लिखी। आपको देखना है कि तीनों ने मिले हुए अंकों की सही संख्याएँ बनाई हैं या नहीं। सबसे पहले हम रुचि के अंकों को देखते हैं और रुचि से पूछते हैं कि सबसे छोटी संख्या और सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। रुचि ने कहा तीन सौ सैंतालीस सबसे छोटी संख्या है और सात सौ तैंतालीस सबसे बड़ी संख्या है। उसके बाद विनायक ने बताया उसे हुए जो अंक मिले हैं दो आठ और पाँच, उनसे बनी हुई सबसे छोटी संख्या दो सौ अट्ठावन है और सबसे बड़ी संख्या उसकी आठ सौ बावन है। अब सर्वेश की बारी। सर्वेश को एक, छः और शून्य अंक की पर्चियां मिली। उसने कहा कि सबसे छोटी संख्या सोलह है और सबसे बड़ी संख्या 610 है। क्या आप इन सभी की संख्याओं से सहमत हैं? जरा सोचिए, क्या किसी ने कोई गलती की है? हम एक बार फिर देखते हैं। रुचि के अंक तीन, चार और सात, उसने सबसे बड़ी संख्या सात सौ तैंतालीस बताई और सबसे छोटी संख्या तीन सौ सैंतालीस। विनायक के अंक हैं पाँच, दो और आठ, उसने सबसे बड़ी संख्या आठ सौ बावन और सबसे छोटी संख्या दो सौ अट्ठावन बनाई है। सर्वेश के अंक ज़ीरो, एक और छः, उसने सबसे बड़ी संख्या 610 और सबसे छोटी संख्या 16 बनाई है। आप सोचिए, इसने हाथ उठाया है और सोमू ने कुछ जवाब दिया है। यदि हम ज़ीरो को 16 से पहले लिखेंगे तो 16 दो अंकों की संख्या होगी, इसलिए हमें ज़ीरो या शून्य को एक के बाद लिखना पड़ेगा, यानी तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या 106 होगी जो सर्वेश को मिले थे। क्या आप इस बात से सहमत हैं?
अब हम संख्याओं की तुलना सीखेंगे। यदि आपको इस प्रकार की चार संख्याएँ दी जाएँ, क्या आप बता सकते हैं कि सबसे छोटी संख्या और सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी? सबसे पहले आप सबसे बड़ी संख्या बताइए। अब रुचि ने बताया नवासी हजार सात सौ बयालीस सबसे बड़ी संख्या है और सबसे छोटी संख्या, उसका जवाब है बानवे। क्या वो सही है? बिल्कुल, रुचि के जवाब सही हैं। आपको याद रखना है, हमें दी हुई संख्याओं में अंकों की संख्या को देखना है। जिन संख्याओं में अंकों की संख्या सबसे कम होगी वो सबसे छोटी संख्या होगी और जहाँ अंकों की संख्या सबसे अधिक है वह सबसे बड़ी संख्या होगी। इसे हम देखकर बता सकते हैं। यदि अंकों की संख्या बराबर है, दिए हुए उदाहरण में हमारे पास चार हजार पाँच सौ छत्तीस, चार हजार आठ सौ बानवे, चार हजार तीन सौ सत्तर और चार हजार चार सौ बावन में चार चार अंक हैं। इस प्रकार की संख्याओं में हम पहले अंक को यदि देखें तो देखते हैं कि सभी में पहला अंक चार है और सभी में अंकों की संख्या भी चार है, इसलिए हम दूसरे अंक को देखकर तुलना करेंगे। जिस संख्या में दूसरा अंक बड़ा होगा वही संख्या बड़ी होगी। चार हजार आठ सौ बानवे में दूसरा अंक आठ है और चार हजार तीन सौ सत्तर में तीन है, जो सबसे छोटा अंक है। इसलिए सबसे बड़ी संख्या चार हजार आठ सौ बानवे होगी और सबसे छोटी संख्या चार हजार तीन सौ सत्तर होगी। यदि हमें इसी प्रकार पांच अंकों की संख्याएं दी जाएं जिनमें पहले दो अंक बराबर हों, इसकी तुलना हम तीसरे अंक को देखकर करेंगे। सभी बच्चे दिए हुए संख्याओं में सबसे छोटी और सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करने की कोशिश करें। अब हम एक एक्टिविटी करके देखते हैं। आपके पास जीरो से नौ तक की संख्याएं दी हुई हैं। आपको लगातार दो अंक इनमें से लेने हैं। उदाहरण के लिए मैं एक और दो लेता हूं। इनसे सबसे बड़ी संख्या इक्कीस बनेगी और सबसे छोटी संख्या बारह बनेगी। क्या आप उनका अंतर ज्ञात कर सकते हैं? अंतर हमारे पास नौ होगा। आप कोई और दो संख्याएं लीजिए।
अब मैंने छः और सात दो अंक लिए, इनमें सबसे बड़ी संख्या छिहत्तर बनेगी और इनसे सबसे छोटी संख्या सतासठ बनेगी। इनका अंतर देखिए, वो भी क्या आएगा? नौ आएगा। आप इस प्रकार जीरो से नौ तक के अंकों में से कोई भी दो अंक लीजिए और उनसे सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या बनाइए और उनका अंतर ज्ञात कीजिए। क्या सभी में अंतर नौ है? ये आप करके देखिए। अब हम जीरो से नौ तक के अंकों में से लगातार तीन अंकों की संख्याओं को लेते हैं। हमने दो, तीन और चार तीन अंक लिए। इनमें सबसे बड़ी संख्या 432 बनती है और इनसे सबसे छोटी संख्या दो सौ चौंतीस बनती है। अब हम इनका अंतर ज्ञात करें तो वो एक सौ अठानवे है। क्या ऐसा सभी अंकों में होगा? अब हम सात, आठ और नौ तीन अंक लेते हैं। सबसे बड़ी संख्या नौ सौ सतासी और सबसे छोटी संख्या सात सौ नवासी है। आइए इनका अंतर ज्ञात करते हैं। अरे वाह, ये तो एक सौ अठानवे ही है। क्या हमेशा ऐसा ही होगा? आप कोई और तीन अंक लेकर देखिए जो क्रमागत या लगातार हैं और उनका अंतर ज्ञात कीजिए। इसके बाद आपको प्रयास करना है लगातार चार अंकों का। इनमें से कोई भी लगातार चार अंक लीजिए, उनकी सबसे बड़ी संख्या बनाइए और सबसे छोटी संख्या बनाइए। उसके बाद अंतर ज्ञात कीजिए और देखिए कि क्या दो और तीन अंकों की तरह क्रमागत चार अंक लेने से बड़ी संख्या और छोटी संख्या का अंतर एक जैसा आता है। अब हम उचित क्रम में खड़ा होना देखेंगे। यहाँ पर चार बच्चे दिखाए गए हैं, रामहरि, डोली, मोहन और शशि, जिनकी ऊंचाइयाँ हमें दी हुई हैं। रामहरि 160 सेंटीमीटर, डोली एक सौ चौवन सेंटीमीटर, मोहन एक सौ अट्ठावन सेंटीमीटर और शशि एक सौ उनसठ सेंटीमीटर। इनमें कौन सबसे लंबा है और कौन सबसे छोटा है, आप इनकी ऊंचाई को देखकर बता सकते हैं। रामहरि सबसे लंबा है और डोली सबसे छोटी है। तो आइए अब देखते हैं हम इनसे क्या करेंगे। सबसे लंबा हम देखते हैं रामहरि है और सबसे छोटी जो हाइट है वो डोली की है। इसी प्रकार यदि हम कम ऊंचाई से अधिक ऊंचाई की ओर जाएं। तीन और उदाहरण हम लेते हैं। यहाँ पर तीन बच्चे राजू, मोनू और सोनू दिखाए गए हैं, जिनकी ऊंचाई आपके सामने है। राजू 100 सेंटीमीटर, मोनू 130 सेंटीमीटर और सोनू 150 सेंटीमीटर। यहाँ जो ऊंचाई है वो कम से अधिक की ओर दिखाई गई है। इसे हम आरोही क्रम कहते हैं। सबसे छोटे से प्रारंभ करके सबसे बड़े तक व्यवस्थित करना हमारा आरोही क्रम होता है, जिसे हम असेंडिंग ऑर्डर कहते हैं। अवरोही क्रम हमारा सबसे बड़े से प्रारंभ करके सबसे छोटे तक व्यवस्थित करना है। राजू की ऊंचाई, मोनू की ऊंचाई और सोनू की ऊंचाई हमें दी हुई थी। यदि हम कम ऊंचाई से अधिक ऊंचाई की ओर चलें तो वो हमारा आरोही क्रम होगा, जिसमें 100 सेंटीमीटर, 120 सेंटीमीटर और अंत में 140 सेंटीमीटर होगा। यदि हम इसे अवरोही क्रम में लगाएं, पहले 140, उसके बाद 120 और अंत में 100 आएगा। क्या अब आप दी हुई संख्याओं को आरोही या असेंडिंग क्रम में लगा सकते हैं? आपके सामने है आठ सौ सैंतालीस, नौ हज़ार सात सौ चौवन, आठ हज़ार तीन सौ बीस और पाँच सौ इकहत्तर। आप लगाइए और हमारे साथ मिलाइए। देखिए, दिनेश ने जवाब दिया है। सबसे पहले पाँच सौ इकहत्तर आएगा, उसके बाद आठ सौ सैंतालीस, उसके बाद आठ हज़ार तीन सौ बीस और अंत में नौ हज़ार सात सौ चौवन। ये छोटी संख्या से बड़ी संख्या की ओर चलेंगे और इन्हें हम आरोही क्रम कहते हैं। अब हम अवरोही क्रम का एक उदाहरण लेते हैं, इसे आप हमारे साथ कीजिए। अब हमें इन संख्याओं को अवरोही या डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाना है। आठ सौ सैंतालीस, नौ हज़ार सात सौ चौवन, आठ हज़ार तीन सौ बीस और पाँच सौ इकहत्तर। क्या आप अब तक समझ चुके हैं? आइए देखते हैं। मीना ने जवाब दिया नौ हज़ार सात सौ चौवन, आठ हज़ार तीन सौ बीस, आठ सौ सैंतालीस और पाँच सौ इकहत्तर। इस प्रकार लगेंगे कि सबसे पहले सबसे बड़ी संख्या, उसके बाद उससे छोटी, उसके बाद उससे छोटी और अंत में सबसे छोटी संख्या, सबसे अंत में पाँच सौ इकहत्तर आएगा। ये बिल्कुल सही जवाब है।
अब हम भारतीय संख्यांकन पद्धति यानी इंडियन सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन के बारे में सीखेंगे। आपने पहले भी इसे सीखा है। हमारे पास कोई संख्या दी हुई है, हमें उसे शब्दों में लिखना है या शब्दों में दी हुई संख्या को अंकों में लिखना है। यहाँ हमारे पास तीन संख्याएं दी गई हैं। पहले हम इनमें अल्प विराम लगाएंगे, क्योंकि भारतीय संख्यांकन पद्धति में पहले दाईं तरफ से पीछे से तीन अंकों को छोड़कर अल्प विराम लगाया जाता है, उसके बाद दो दो। और आप देखिए हमारे पास इस प्रकार से इन संख्याओं में अल्प विराम लगेगा। अब हम इन्हें टेबल में लिखेंगे, जहां पर आपके पास इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़ और दस करोड़ दिए हुए हैं। यहाँ लिखने पर आप आसानी से देख सकते हैं, करोड़ के नीचे आठ है, लाख में हमारे पास दो संख्याएं हैं, सात और पाँच, ये हुआ पचहत्तर। इसी प्रकार हजार में नौ और पाँच, पाँच हमारा हजार के स्थान पर है, नौ हमारा दस हजार के स्थान पर है, और सौ के स्थान पर सात, सैकड़ा में हमारे पास दहाई में छः और इकाई में दो है। इस प्रकार ये संख्या बनी हमारी आठ करोड़ पचहत्तर लाख पिचानवे हजार सात सौ बासठ। दूसरी संख्या की हम बात करें तो उसे लिखने पर हम देखेंगे इकाई में तीन, दहाई में आठ, सैकड़ा में दो, हजार में छः, दस हजार में चार, लाख में पाँच और दस लाख में अंक आठ हैं। और आप इसे इस प्रकार पढ़ेंगे, पिचासी लाख छियालीस हजार दो सौ तिरासी। लास्ट नंबर को हम लिखते हैं टेबल में। सबसे पहले हम सभी संख्याओं की तरह पीछे से लगेंगे, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़ तक ये हमारा चला है। और जब हम इसे लिखेंगे नौ करोड़ निन्यानवे लाख छियालीस हमारा बनेगा। यहाँ आप देख सकते हैं हजार और दस हजार दोनों ही जगह शून्य है, इसीलिए हमारे पास हजार और दस हजार इसके साथ सैकड़ा में कोई भी अंक नहीं है, इसीलिए यहाँ पर हमारे पास करोड़ लाख के ही अंक हैं और उसके बाद इकाई और दहाई का अंक है। आइए, यदि हमें शब्दों में कोई संख्या दी हुई है उसे अंकों में किस प्रकार लिखेंगे इसे सीखते हैं। तिहत्तर लाख पचहत्तर हजार तीन सौ सात टेबल में लिखते हैं। लाख में हमारे पास दो अंक हैं, हम लाख और दस लाख में लेंगे।
उसके बाद हम हज़ार में देखेंगे, दो अंक हैं पचहत्तर तो पाँच हमारा हज़ार में और सात दस हज़ार में आएगा। तीन सौ सात है हमारे पास सैकड़ा में तीन और केवल सात है, दहाई में ज़ीरो, इकाई में सात होगा। जब हम इसे अंकों में लिखेंगे तो हमें पीछे से पहले तीन अंक छोड़कर अल्प विराम लगाना है, उसके बाद दो अंक छोड़कर अल्प विराम हम लगाएँगे। इसी प्रकार नौ करोड़ पाँच लाख इकतालीस को हम लिखेंगे। करोड़ में हमारे पास नौ है, लाख में पाँच है तो ज़ीरो पाँच लिखेंगे। सैकड़ा में हमारे पास नहीं है, हज़ार में नहीं है, उसके बाद इकाई और दहाई का अंक हम लिखेंगे। इस प्रकार हमारे पास संख्या बनेगी नौ करोड़ पाँच लाख इकतालीस। जब अल्प विराम हम लगाएँगे तो इस प्रकार की संख्या हमें प्राप्त होगी। लास्ट में हम देखते हैं सात करोड़ बावन लाख इक्कीस हजार तीन सौ दो। करोड़ में हमारे पास सात है तो हम करोड़ के नीचे सात लिखेंगे। लाख बावन है तो दस लाख में हम पाँच और लाख में दो लेंगे। हजार हमारे पास इक्कीस तो दस हजार में दो, हजार में एक और तीन सौ दो हमारे पास है। इस प्रकार हम सैकड़ा में तीन, दहाई में शून्य और इकाई में दो लिखेंगे। अल्प विराम लगाने पर हमारे पास संख्या इस प्रकार प्राप्त होगी। उसके बाद हम अंतर्राष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति को देखते हैं, इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन। यहाँ हमारे पास भारतीय संख्यांकन पद्धति की जगह जहाँ पर वहाँ हमारे पास लाख और करोड़ थे, यहाँ हमारे पास अलग से नंबर होते हैं। हमारे पास इकाई, दहाई, सैकड़ा होता है। हजार में यहाँ पर तीन अंक लिए जाते हैं और उसके बाद मिलियन, बिलियन इस तरह से होता है। आइए इसे हम करके देखते हैं। यहाँ हमारे पास तीन संख्याएँ दी हुई हैं जिन्हें हमें इसमें भरना है। हम सबसे पहले तो इसके अल्प विराम सीखेंगे। इंटरनेशनल सिस्टम में हम पीछे से जब तीन अंक छोड़ते हैं उसके बाद तीन तीन अंक छोड़कर ही इसमें अल्प विराम लगाए जाते हैं। यहाँ पर हम इकाई, दहाई, सैकड़ा का अंक छोड़कर अल्प विराम लगाते हैं, उसके बाद तीन अंक छोड़कर फिर अल्प विराम लगाते हैं और इस प्रकार हमें अल्प विराम लगाने पर ये संख्याएँ इस प्रकार दिखाई देंगी। उसके बाद हम इसे टेबल में लिखेंगे। इकाई में दो, दहाई में नौ, सैकड़ा में जीरो, हजार में हम तीन अंक लेंगे एक, दो, नौ और मिलियन में हमारे पास आठ और सात। जब हम इसे पढ़ेंगे, मिलियन हमारे पास अठहत्तर हैं, हजार नौ सौ इक्कीस हैं और बानवे हैं, तो इसे हम अठहत्तर मिलियन नौ सौ इक्कीस हजार बानवे लिखेंगे। इसी प्रकार जब अगली संख्या को लिखेंगे, आप मिलियन में देखेंगे हमारे पास सात है, हजार में चार सौ बावन है, उसके बाद दो सौ तिरासी है, सात मिलियन चार सौ बावन हजार दो सौ तिरासी।
लास्ट संख्या को जब हम लिखेंगे, मिलियन में हमारे पास निन्यानवे है, हज़ार में हमारे पास नौ सौ पिचासी है और अंत में एक सौ दो है। निन्यानवे मिलियन नौ सौ पिचासी हज़ार एक सौ दो। आपने जो कुछ सीखा उसे देखकर आपको अब स्वयं करना है। ये क्वेश्चन आपके लिए दिए गए हैं। धन्यवाद।